Hello students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की इस वीडियो में बच्चों हम discuss करेंगे Worksheet No.25 for Class 7 English subject की बच्चों ये Worksheet है जो आपके लिए 23rd December 2020 के लिए schedule की गई है आज की Worksheet में बेटा हम नया topic पढ़ेंगे और अभी तक अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो Organized Knowledge Channel को subscribe भी कर लें और bell icon भी प्रेस कर लें ताकि आप बच्चों को समय से वीडियो की notification मिल जाएं और आप अपना काम टाइम से complete कर लें तो चलिए बेटा start करते हैं Look at the following pictures carefully and read out the words given against them आपको क्या करना है? आपको ये pictures ध्यान से देखनी है और आपको जो ये इनके साथ words दिये गए है उनको read करना है तो देखें पहली pictures में आपको क्या दिख रहा है? कि कुछ बच्चे जो है वो बहुत happy happy है happy mood है उनका बिल्कुल चिके? तो happy के साथ ये cool word लिखा हुआ है क्या है glad यानि glad का मतलब भी क्या होता है? ठीके? अब देखें next इसमें क्या दिखाई दे रहा है कि ये बच्चा जो है ये लड़की जो है बड़ी डरी हुई है यानि fear fear यानि डर तो बेटा fear के साथ word लिखा है scare तो scare भी क्या होता है? scare का meaning भी होता है डरना यानि जो भी आप यहाँ पर word पड़ रहे हो बेटा उनका meaning दोनों का क्या है? same है happy यानि खुश होना, glad भी खुशी होना fear यानि डरना, scared डरना उसके बाद देखें ये जो है fatty है तो यानि fat यानि मोटा and always यानि always भी क्या होता है? मोटा next देखे बेटा ये बच्चा जो है sad है, यानि sad का मतलब क्या है? sad यानि एक और word लिखा है gloomy, तो gloomy बेटा होता है gloomy यानि darkness, darkness क्या मतलब क्या होता है? sadness ठीके बहुत उदासी जो होती है उसको हम gloomy बोलते हैं so sad, तो यहाँ पर हमने क्या डरना, happy खुश होना, glad भी खुश होना, तो आज हम कुछ ऐसे ही words के बारे में पढ़ेंगे जिनका, जो word तो अलग-अलग है, लेकिन उनका meaning जो है, वो same है, और ऐसे words को हम क्या कहते हैं? ऐसे words को हम synonym कहते हैं आई बेटा second exercise जो है, यहाँ पर activity वो करते हैं, क्या है? In the following set of words, pick out two which have same or almost same meaning तो आपको यहाँ पर बताना है कि जो यह set of words दिये गए हैं, A, B, C, D 4 set आपको दिये गए हैं आपको यहाँ पर two जो है, pick करने हैं, जिनका meaning, वो same हो या almost same हो, वो आपको यहाँ पर find out करने हैं तो देखें, first क्या है, angry ठीके, अब बेटा देखें, angry का मतलब सबी विच्चों को पता है ना, नाराज होना अब delight क्या होता है delight का मतलब होता है enjoy, ठीके smooth का मतलब, बिल्कुल smooth यानि चिकना, और joy का मतलब क्या होता है joy का मतलब वही खुश होना enjoy करना, तो यहाँ पर कौन से दो वर्ड हैसे है, जिनका meaning similar लग रहा है आपको, एक तो हो गया delight, और दूसरा क्या है दूसरा है joy, तो आपको अपनी copy में यह इसी तरह से करने है, आपको लिखें उनको, या तो synonym लिख दीजिए, या ऐसे ही circle करतीजिए तो यहाँ पर कौन से दो, जो है हुए, जिनको आपको circle करना है एक तो हो गया delight, जिसका meaning same है किसका joy के साथ, तो यह दोनों हो गए, second set में देखते हैं brave, brave तो सभी बच्चे जानते हैं न, brave, ठीक है, I am a brave boy, भादूर बच्चा, clever clever यानि, चतूर bold क्या होता है, I am very bold, bold यानि, इसी तरह, brave जो हो है, उसी को हम क्या कहेंगे, bold कहेंगे और next है, dull, dull यानि, जिसके अंदर कोई shining नहीं है, चमक नहीं है, बिल्कुल तो ऐसा, वो क्या होगा, dull होगा, तो आपको कौन से same नजर आ रहे हैं, एक तो यह brave, और दूसरा कौन सा है, यह bold, यह हो गया, next देखते हैं, बिटा, next देखिए, refuse, refuse का मतलब क्या है, मना कर देना, accept का मतलब, accept कर लेना, deal का मतलब क्या होता है, आपस में deal करना, किसी बात पर समझोता करना, deny का मतलब क्या होता है, deny, उसने मेरे काम को deny कर दिया, deny यानि मना कर दिया, तो यहाँ पर कौन से दो वर सिमिलर हुए, एक तो हो गया, refuse, और दूसरा कौन सा हो गया, deny, ठीके, अब D देखते हैं, hop क्या होता है, hop, जैसे जो frog है, वो hop करता है, ठीके न, jumping, and tug क्या होता है, tug of war, आपने पढ़ा न, tug of war, game होता है, rope को ऐसे खीचना, तो tug क्या होता है, खीचना, and pull भी क्या होता है, खीचना होता है, nap क्या होता है, nap होता है, brief sleep, यानि एक, होता है न, नींद का छोटा सा, जो है, छोटी, ठोड़ी से देर के लिए सोना, तो वो होता है, nap तो यहाँ पर कौन से similar meaning लग रहे हैं आपको एक तो यहाँ पर हमारा जो similar है वो क्या है tug है और दूसरा क्या है बिटा यह है pull ठीक है tug and pull तो यह दो जो है हमारे यहाँ पर similar है जिनका meaning क्या है similar है तो यह आपको यहाँ पर circle करने है next देखिए synonym अब synonym क्या है a word or phrase that means exactly or nearly the same as another word or phrase is called synonym तो पिटा synonym क्या होगे synonym ऐसे words हैं जिनका meaning exactly or nearly same होता है दूसरे के उनको हम क्या कहते हैं उनको हम synonyms कहते हैं next है next given आपको है note a word can have more than one synonym और ऐसा नहीं है कि पिटा एक के साथ एक ही होगा एक word के बहुत सारे synonym हो सकते हैं here is a list of some more synonym अब यहाँ पर कुछ और synonym दिये गए हैं जो आपको अपनी copy में लिखने हैं और learn करने है good का synonym क्या होगा well अच्छा enjoyment यानि fun ठीके उसके बाद देखे next collect यानि gather collect करना एक अठा करना gather यानि कठा करना anger यानि anger नाराज होना उसका synonym क्या हो जाएगा wrath यानि जल्दी quick close यानि बंद कर देना shut close का synonym क्या हो जाएगा shut c part है choose the synonym of the underlined words in the given sentence तो आपको जो underlined word है उनके synonym आपको यहाँ पर क्या करने है choose करने है first है alka is an intelligent girl तो alka कैसी girl है alka एक intelligent girl है so alka is an intelligent का आपको synonym बताना है तो देखे intelligent का brilliant brave brilliant हो सकता है brave यानि बहादूर rich ameer famous बहुत famous है तो बिटा क्या होगा इसका synonym very good brilliant इसका synonym होगा next देखे second my mother gave me a beautiful dress मेरी mother ने मुझे एक बहुत ही beautiful dress दी तो beautiful की जगे आप और क्या use कर सकते हो ugly dress दी ugly का मतलब गंदी dress दी bright बहुत चमकदार dress दी dull बहुत ficky dress दी pretty बहुत pretty यानि सुन्दर dress दी तो beautiful को replace करके आपकर pretty लगा देएं तो कोई फरक नहीं पड़ेगा my mother give me a very pretty dress तो pretty क्या हो जाएगा बेटा इसका pretty इसका synonym हो जाएगा जिसका meaning जो है वो beautiful की तरह ही है next देखे third क्या है हेमा's parents are rich हेमा के parents बहुत अमीर है अमीर है rich यानि rich को हमें replace करना है ऐसे word से जिससे इस पर कोई फरक ना पड़े sentence पे popular बहुत famous हैं नहीं हो सकता wealthy वैल्दी हो जाएगा rich का क्या हो जाएगा wealthy और भी देख लेते हैं nice बहुत अच्छे हैं तो rich का अच्छे के साथ नहीं जो है ठीक जो है यहां पर हो रहा पूर बहुत गरीब है यह तो होई नहीं सकता है तो बिलकुल ही opposite हो जाएगा तो rich का क्या हो जाएगा rich का synonym हो जाएगा wealthy ठीक है तो वह बहुत हेमा experience और wealthy यानि वह बहुत अमीर है नेक्स एक फोर्थ वन i will finish my assignment tomorrow finish finish का मतलब क्या होता है खतम कर देना so complete stop follow perform तो बिटा perform follow stop नहीं हो सकते क्या हो जाएगा finish complete यह तो बहुत easy आपके लिए i will complete my assignment tomorrow तो यह जो है इन चारों के क्या हो जाएगे synonym word हो जाएगे तो आप अपको कॉपी में को करिएगा next देखिए d part क्या है filling the blanks with appropriate letter to form synonym of the given word तो यहाँ पर आपको क्या करना है इनके synonym complete करने है और इनको complete करना है आपको fill ups दिए गए है appropriate letter से तो देखिए big का synonym क्या होगा big का synonym होगा huge big यानि बड़ा huge यानि बड़ा तो यहाँ पर क्या fill कर देंगे आप यहाँ पर you डाल देंगे यहाँ पर हम spelling लिख दे रहे हैं huge ठीके उसके बाद देखिए vacant vacant यानि खाली खाली यानि empty तो यहाँ क्या जाएगा t empty उसके बाद देखिए ill यानि बिमार होना यानि क्विक का मतलब क्या होता है बहुत तेजी से rapid क्विक का क्या हो जाएगा rapid rapid full यानि मूरक मूरक का क्या होगा synonym idiot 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 ठीक है बोलते हो न you are an idiot next देखिए clean clean यानि साफ clean का क्या हो जाएगा synonym tidy ठीक है साफ सुत्रा tidy तो यह बिटा आपके क्या है synonym words है so यह थी आज की आपकी worksheet I hope it आपको worksheet clear है कोई भी doubt है comment section में comment कर दीजे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो like share जरूर कर दीजे channel को subscribe भी कर लीजे and thanks for watching have a nice day